हलो दोस्तों स्वागत करते हैं हमारे अपने यूटूब चनल क्या आपको पता है में तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एलबिनो कोबरा की वाइट साप के बारे में तो अभी एक वीडियो वारल हुआ है जो हिमाचल परदेश के चंबा जीले के आसपस की यह वीडियो काफी वारल होती जा रही है और बता दे दोस्तों की दुनिया में सफेद सापो की दुरला प्रजातिया कोबरा का यह पाया जाता है जहां एक सफेद कोबरा को जाड़ी से निकलते हुए उस देर वहां के बच्चे उन्हें देखकर एक वीडियो में कैद कर लिये हैं और माना जाता है कि वह कोबरा कई वरसों के बाद देखी जाते हैं दुनिया में सफेद रंग की साप बहुत ही दुरलाब होते हैं ऐसे में वहां हिमांचल परदेश में सफेद रंग का साप देखना वायकई है रतंगेच कारनामों में से एक है और दोस्तो यह वीडियो को दावा इसलिए दिया जा सकता है क्योंकि उस टाइम जब बच्चे वहां खेर रहे थे तब ज़ाड़ी से निकल कर जब कुछ दिर वहां रुका तो कुछ बच्चे उनका वीडियो बना लेते हैं और यह वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं बलकि 3-4 मिनट की हैं तो उस टाइम जब वीडियो बनाया जा रहा था तो इसे सोचल मेड़ा में अपलोट कर दिया गया और फिर देखा गया कि यह वीडियो एक वारन वीडियो की तरह बड़ती जा रही हैं और इस वीडियो में हलाकि यह पता नहीं चल रहा है कि यह वीडियो हिमाचल परदेश के किस जीले और किस जगह के छेत रहे हैं लेकिन वीडियो में जरूर दीख रहा हैं एक सफेद र माडू में इस प्रकार की घटना हुई थी जिन में एक वाइट कलर के कोब्रा इसी की घर से निकल कर बाहर जा रहे थे लाइफ वर्ड एंड नेचर कनवर्सेशन स्टेंथ करमचारी द्वारा उन्हें रेस्कू किया गया और उन्हें जंगल में छोण दिया गया और दोस्तो पिछले साल भी इसमें एक घटना ऐसे ही पाया गया जिसमें पूरे के आसपास वाइट कलर के साथ देखा गया और बता दे दोस्तो सफेद रंग और लाल आखो वाली या कोबरा बहुत ही जहरीले होते हैं और बताया जाता है कि इनके स्कीन का जो वाइट कलर का होना भी एक अपने आप में बहुत ही दुरलब होता है जिस प्रकार छोटे बच्चे की आँख वाइट होती है तो उसमें मेलानिन की कमी होती है उसी प्रकार इनकी चम्री अदी वाइट है तो उनमें मेलानिन की कमी होती है जैसे अगर साप वाइट है तो मेलानिन की कमी कही यही कारण होता है कि उनकी त्वचा सफेद होती है और दोस्तो माना जाता है कि कोबरा एलबिनो की अभी तक केवल 10 ही ऐसे साप देखे गए हैं जो वाइट कलर के हैं तो हम कह सकते हैं कि वाइट कलर का यह साप वाइट रंग के दिखने वाले यह साप बहुत ही दुरलब होती है जो बहुत ही कम इस्थानों में अभी तक देखा गया है और यह भी बताया जाता है कि यह जो प्रजाती के साप होते हैं वह विलुप्ति की कगार्म हैं कभी भी समाप्ता हो सकते हैं तो हमें इस तरह के साफ जहां भी दीखे हमें Rescue Operation दोर जंगल में छोड़ दे जाना चाहिए क्योंकि अंद्वी स्वासों के चलते इस तरह के साफ को देखा जाए तो उझे मार भी दे जाता है तो उमीद करते हैं कि जहां भी दीखे इस तरह के साफ तो उन्हें Rescue Operation को Call कर उन्हें Rescue कराया जाना चाहिए तो दोस्तों उमीद करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुती अच्छा लगा होगा मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो और नए टाप्वी के साफ तो थैंक्स पर वाच्छिंग